Hello dear students, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ मैथ्स का पेपर, ठीक है, कि आपको किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, इस टाइप के हम क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है, और सारी चीज़ें बताएंगे कि आपको किस प्रकार से सॉल्व करना है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले आपका एक एक नंबर वाले तीन खंड में प्रश्न दिए रहेंगे, थ्री सेक्शन में आपको डिवाइड होते हैं, ठीक है। एक तो ऑब्जेक्टिव रहता है मल्टीपल चॉइस, और दूसरा फिलअप रहेगा, और ट्रू फॉल्स या, या मैच द सेंटेंस रहेगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, फिर उसके बाद दो नंबर का प्रश्न मिल जाएगा, फिर आपको तीन नंबर का भी प्रश्न मिलेगा, फिर इसके बाद फिर उसके बाद चार नंबर और पाँच और लास्ट के दो प्रश्न जो होंगे सत्रह और अठारह, वो आपको छः अंक के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखेंगे यहाँ पास वन मार्क्स के लिए choose and write the current correct option. तो आपका सही विकल्प आपको लिखना है कि अर्धवृत्त का कोण होता है, ठीक है। तो जो तो इसका अगर आप देखेंगे सही आंसर क्या होगा, अर्धवृत्त का जो कोण होगा वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है। तो क्योंकि इस प्रकार का एक आपका सर्कल बनता है और इसके सेंटर से आपका एक ये डायमीटर हो गया और कुछ एंगल कुछ इस प्रकार का बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पास 90 डिग्री का एंगल बन जाता है, राइट। तो इस प्रकार से सेकंड देखिए वर्ग समीकरण दिया हुआ है, यानी ये आपका three x square plus two x plus seven equal to zero के मूलों का योगफल दिया हुआ है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको ये बता दूं कि आपके बोर्ड एग्जाम में और अभी हाफ ईयरली होगा तो उसमें भी आपका पेपर का पैटर्न कुछ ऐसा ही रहेगा, ठीक है। ये मॉडल सेट, अ, क्वेश्चंस है जो आपको बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। तो आप यहाँ से अगर अच्छे से लगाते हैं, अगर आप चाहेंगे कि इसका सॉल्यूशन भी चाहिए आपको हर एक क्वेश्चंस का, तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, हम आपको इसका सॉल्यूशन भी हम बता देंगे, ठीक है। और इसी प्रकार के आपको हम पांच सेट प्रोवाइड कराएंगे, राइट, जो कि आपके बोर्ड के अकॉर्डिंग होगा। तो चलिए देखते हैं वर्ग समीकरण three, three x square plus two x plus seven equal to zero के मूलों का योगफल निकालना है। तो देखिए योगफल का जो फॉर्मूला होता है वो alpha plus beta equal to minus B upon A होता है, ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो बी की वैल्यू यहाँ पर टू है और ए की वैल्यू थ्री है, तो क्या लिखेंगे आप यहाँ पास माइनस टू अपॉन थ्री, इसका मतलब जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखें नेक्स्ट थर्ड है क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लीजिए आप, आपके पास है बहुपद x square plus five x का गुणनखंड क्या होगा, ठीक है। तो एक्स प्लस आपके पास यहाँ दिया हुआ है प्लस फाइव और प्लस सिक्स, ठीक है, तो इसका टू प्लस थ्री होगा, ये मीन्स ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको निकालने के लिए फॉर्मेट ये है कि एक्स स्क्वायर हम लिखेंगे पहले, ठीक है, और जो मिडिल टर्म है मतलब बीच में जो फाइव एक्स है उसको टू पार्ट में डिवाइड कर देंगे, ठीक है, कैसे, थ्री एक्स और plus two x, three plus two five होता है, और सॉरी ये five, three plus two x लिखेंगे और यहाँ पास लिखेंगे प्लस सिक्स लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ से x को कॉमन करेंगे तो आपके पास x प्लस थ्री मिलेगा, और यहाँ से आप टू को जब कॉमन करेंगे यहाँ से तो x प्लस थ्री यहाँ भी मिले मिलेगा आपको। तो आपके पास आंसर क्या बनेगा, x प्लस टू और x प्लस थ्री, ठीक है। तो इस प्रकार का ये option number D correct answer होगा। नेक्स्ट है one plus tan square forty five, तो क्या होगा इसका option number C sec square forty five, ठीक। नेक्स्ट देखिए, अब अगला जो क्वेश्चन आपके पास दिया गया है कि एक जो वित्तीय वर्ष है होता है, ठीक है, अ फाइनेंशियल ईयर बिकम, तो ये क्या होता है, फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होकर नेक्स्ट ईयर के थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। तो अब इसके बाद आता है आपका सेक्शन बी में, ठीक है, तो ये आपका मैच द फॉलोइंग उचित संबंध जोड़ना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ फाइव क्वेश्चन है, तो इसलिए हम यहाँ से देख सकते हैं सरल रेखा का क्या समीकरण होगा। सरल रेखा y इक्वल टू एक्स में रेखा की ढाल पूछा गया है, ठीक है, और फिर दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों की संगत भुजाओं का वर्ग के अनुपात में पूछा है, फिर 20 और 10 का समांतर माध्य दोनों को जोड़ के दो से भाग कर दीजिएगा, ठीक है। थीटा की वैल्यू अगर 30 डिग्री है तो टेन स्क्वायर थीटा की मान पूछा गया है, है ना, वन बाई रूट थ्री होता है तो उसका स्क्वायर निकाल देंगे, वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। किसी घनाभ किसी घनाभ की आकाशीय विकर्ण की जो संख्या होगी वो लगभग बारह हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर लिखेंगे। और देख लीजिए इसका सेक्शन सी पार्ट इसका यहाँ दिया हुआ है x square equal to nine, तो एक्स का वैल्यू पूछा गया है, ये कितना होगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। दो अनुपातों की तुलना कहलाती है, क्या कहलाएगी, जो प्रोपोर्शन यानी समानुपात कहलाती है। मूल बिंदु के निर्देशांक क्या होते हैं, तो आप यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो और ज़ीरो, ठीक है, क्योंकि मूल बिंदु का जो कोऑर्डिनेट पॉइंट होगा वो ज़ीरो ज़ीरो होता है। वृत्त का व्यास उसकी त्रिज्या की दोगुनी होती है, जो उसका रेडियस होता है ना, तो वो क्या होता है, टू आर हो गया, राइट। नेक्स्ट है आवर्ती जमा खातों में ब्याज की गणना, ठीक है, क्या होती है, तो ये हम मंथली इंस्टॉलमेंट के रूप में इसको यूज़ करते हैं, तो उस टाइप से आप इसको लिख सकते हैं।
अब इसके बाद देखिए, अब आगे के जो प्रश्न मिलेंगे आपको देख सकते हैं, दो नंबर वाले प्रश्न मिल जाएँगे जिसको आपको सॉल्व करना है इन सभी को, ठीक है। कि बहुपद दिया हुआ है, इसका y plus one से भाग देकर भागफल और शेषफल ज्ञात करना होता है, राइट। तो इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों को आप नेक्स्ट जो अभी आपका एग्जाम होने वाला है उन सभी के लिए लगाइए। अगर इनमें से जो चैप्टर आपको काफ़ी टफ लगते हों या फिर वो चैप्टर के क्वेश्चंस आपसे नहीं बनते हों तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, उस चैप्टर को हम आपके लिए डिटेल से वीडियो बना देंगे, ठीक है। और आप एक अच्छा स्कोर करें, इसलिए आप बहुत ज़रूरी है कि अब आप मॉडल सेट से क्वेश्चंस आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, जिससे कि जैसे एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उस प्रकार से क्वेश्चंस आप अच्छे से लगाकर प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि जैसे ही आपके बोर्ड से संबंधित रिलेटेड जो भी हम लेटेस्ट अपडेट अगर देंगे तो उसकी जानकारी आपको जल्द से जल्द मिल सके। इसके अलावा प्रोजेक्ट के वीडियो हमने पहले ही आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर दिया है, तो वहाँ से आप लोग देखकर लिख सकते हैं, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट का आपको प्रोजेक्ट मिल जाए। तो नेक्स्ट अब देखा जाएगा यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चंस भी देखेंगे हम यहाँ, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं आप। अब इसके आगे का जो प्रश्न आप देख सकते हैं यहाँ पास कि चौदहवा नंबर का प्रश्न दिया हुआ है, यदि दो बिंदु पी टू माइनस थ्री और क्यू एक्स माइनस सेवन के बीच की दूरी फाइव है तो एक्स का मान ज्ञात करना। डिस्टेंस फॉर्मूले से आप इसे आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद अगर देखेंगे नेक्स्ट आपके पास प्रश्न मिलेगा सिक्सटीन नंबर का, फिर इधर फिफ्टीन और सिक्सटीन दोनों मिल जाएगा आपके पास, ओके। ये फिफ्टीन नंबर का प्रश्न। और फिर इसके बाद देखिए जो सोलह नंबर का प्रश्न है, एक व्यक्ति सावधि जमा खाते में चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए दस एक लाख रुपए निवेश करता है तो परिपक्वता के समय कितनी राशि प्राप्त होगी यदि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है तो, ठीक है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न दिया हुआ है, तो आप उसे कंप्लीट करेंगे इसे भी। फिर दूसरा प्रश्न भी अथवा भी आपका आवर्ती जमा खाता के लिए दिया हुआ है, तो ये आसान पड़ेगा बल्कि आपको। और फिर सत्रह नंबर पे देखें तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक का क्वेश्चंस ये आपके लिए दिया हुआ है। फिर अठारहवें नंबर का क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, ये छः नंबर का प्रश्न पूछा जाता है, तो इसे आप अच्छे से करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good luck.